हेलो नमस्ते and very good morning to all. The Classmate Guru channel पे आप सभी का स्वागत है The Hindu के नए सेशन के साथ। आज फिर हम करने जा रहे हैं अपने दिन की शुरुआत, वैसे दिन का मिड। <laughs> तो चलिए शुरू करते हैं आज की चर्चा। आज कुछ बहुत ही अच्छे अच्छे आर्टिकल्स हैं जिसको हम डिस्कस करेंगे, एडिटोरियल्स हैं जिसको हम देखेंगे। आ, कुछ एक वेंचर गाँव काऊ होती है साउथ इंडिया में पाई जाती है, उससे रिलेटेड एक आर्टिकल है। और सबसे स्टार्ट में कुछ पतंजलि रा-, बाबा रामदेव से रिलेटेड कुछ चीज़ें हैं। और जो सी ए ए के ऊपर अभी सुप्रीम कोर्ट ने अपना नया जो भी वर्डिक्ट दिया है उसके बारे में है। तो चलिए आज की चर्चा को शुरू करते हैं बिना वक्त गंवाए, और आप हमें हमारे साथ ऐसे ही बने रहिए और हमारा सेशन जो है उसको और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, शेयर करिए और ऐसे ही हमारे साथ पढ़ाई करते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की चर्चा को। तो शुरू किया जाए आज की ताज़ा खबर के साथ। सबसे पहली हाईलाइट क्या है? The curious case of Sosamma Iype and Vechur cow. यही मैं एडिटोरियल की बात कर रही थी, इसको शशि थरूर जी ने लिखा हुआ है। ये सोसम्मा इयपे जो है साउथ इंडिया में एक ये डॉक्टर हैं, साथ के साथ एक सोशल वर्कर हैं, जो कि वेंचर काउ, ये एक छोटी हाइट वाली एक गाय है और इसकी ब्रीड जो है वो अब ख़त्म हो रही है, धीरे धीरे एक्सटिंक्ट हो रहे हैं ये। लेकिन इनका जो है बहुत ही इकोलॉजिकल या कहना चाहिए कि एनवायरनमेंट के लिहाज से बहुत ज़्यादा महत्व है। तो इनके बारे में हम देखेंगे पूरी एडिटोरियल में, क्या इन्होंने, ये सोसम्मा जी ने क्या किया है इसकी प्रगति के लिए, इनको बचाने के लिए, बहुत अच्छे से इसको डिस्कस करेंगे। साथ के साथ दूसरा आर्टिकल क्या है, SC issue summon to Ramdev. देखिए पतंजलि और रामदेव को जो सुप्रीम कोर्ट है उन्होंने समन जारी किया है, कोर्ट में उपस्थित होने के लिए कहा है। तो क्या है पूरा मुद्दा उसको देखेंगे। भ्रामक प्रचार से रिलेटेड है ये पूरा न्यूज़। अगला है highlight, SC will hear petition to stay C. जब से ये आया हुआ था तब से लेकर अभी तक बहुत सारे पिटिशंस, लगभग अराउंड 250 के अराउंड या उससे लेस देन 250, 237 समथिंग जो पिटिशंस अब तक फाइल किए गए हैं सी ए ए के अगेंस्ट में। तो अब उसी के लेकर के सुनवाई होने वाली थी। तो क्या है पूरा मुद्दा उसको देखते हैं। फिलहाल सुप्रीम कोर्ट ने उसको अप्रैल 9 के लिए, मतलब नाइन्थ ऑफ अप्रैल के लिए टाल दिया है इस पूरे मामले को कि वो इस सी ए ए के ऊपर 9 अप्रैल को अब चर्चा करेंगे। तो देख लेंगे उसको, थोड़ा सा देख लेंगे कि क्या इसमें बोला गया है। अगली हाईलाइट है 27.6 million people engage in forced labour. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एक रिपोर्ट आई है आईएलओ की, इंटरनेशनल लेबर और लेबर ऑर्गेनाइजेशन है, उसने एक रिपोर्ट जारी की है जिसमें बताया गया है कि फोर्स्ड लेबर की, मतलब कि एक दबाव के साथ जो श्रम करवाने की या फोर्सफुली जो श्रम करवाने के मामले बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं नाउअडेज। तो क्या है पूरा मुद्दा बहुत अच्छे से डिस्कस करेंगे। आपके UPSC एग्जाम्स वगैरह में भी इस तरीके के ऑर्गेनाइजेशंस और उसके रिपोर्ट से रिलेटेड डाटा फैक्ट पूछा जाता है। तो प्रीलिम्स के लिहाज से ये बहुत इंपॉर्टेंट है, देख लेंगे क्या है ये, बहुत अच्छे से इसको डिस्कस करेंगे।
अगला हमारा एडिटोरियल है guaranteed MSP in ethical imperative. देखिए एमएसपी के बारे में पूरा एडिटोरियल है, अच्छा है। एक आपको ये एंगल मिलेगा कि एमएसपी की मांग किसान क्यों कर रहे हैं और एमएसपी दिया जाना क्यों ज़रूरी है। तो इसको पूरा देखेंगे, इसके एथिकल इश्यूज देखेंगे, साथ के साथ हम एमएसपी से रिलेटेड फैक्चुअल डाटा भी देखेंगे जो कि आपके प्रीलिम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे ही प्री आपके प्रीवियस ईयर्स में जिस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं एमएसपी से रिलेटेड, मैंने पूरा उस तरीके का डाटा, बिल्कुल यूजफुल डाटा आज पीपीटी में ऐड किया है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही इन्फॉर्मेटिव क्लास रहने वाली है। उसके पहले हम सेशन शुरू करें, पहले तो आप लोग जो भी नॉन सब्सक्राइबर हैं वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, तो हमें भी थोड़ा सा बूस्ट मिलेगा, हमें भी थोड़ा सा मोटिवेशन मिलेगा। चलिए शुरू करते हैं पहली चर्चा। आज की ताज़ा खबर यह है कि Supreme Court will hear petitions to stay CAA on April 9। Supreme Court के पास में ये पिटीशन गई थी कि सीएए जो है उसको रोक देना चाहिए। इसमें पूरा न्यूज़ में ये मुद्दा था, जो पार्टियां इसके अगेंस्ट में गई थी उन्होंने ये बोला था कि सीएए अभी लागू हो गया फिलहाल, और जब आप हियरिंग करेंगे, मान लीजिए कि अभी जिन लोगों को नागरिकता मिल गई है सीएए के थ्रू, या फिर ऐसे कुछ मुद्दे होंगे जिनके थ्रू सीएए के वजह से किस किसी व्यक्ति को अपने जिस देश से वो आए हैं वहाँ की नागरिकता छोड़नी पड़ेगी और फिर यहाँ पे नागरिकता उनको मिल गई, लेकिन जब आप हियरिंग करेंगे और आपने अगर सीएए को बदल दिया, सीएए के कानून को जैसे कि इलेक्टोरल बॉन्ड को अनकॉन्स्टिट्यूशनल करार दे दिया गया था, अगर उसी तरीके से सीएए को भी क्या किया गया, अनकॉन्स्टिट्यूशनल घोषित कर दिया गया, तो फिर अभी जो लोगों को नागरिकता मिलेगी उनकी नागरिकता का क्या होगा। कई बार ऐसा होगा ना कि कुछ लोग जिनको यहाँ की नागरिकता मिल गई वो अपने जिस देश से आए थे, जिन पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान, जिन तीन कंट्रीज से लोग आए हुए थे, वहाँ की नागरिकता वो त्यागेंगे तब जाके भारत में उनको नागरिकता मिलेगी। लेकिन अगर ऐसा कोई मुद्दा होता है, मान लीजिए कि कोर्ट कुछ टाइम बाद, मान लीजिए उन्होंने 9 अप्रैल की डेट दी है और 9 अप्रैल को कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट ने ये बोल दिया अगर कि सीएए जो था वो असंवैधानिक था, तो फिर उन लोगों के नागरिकता से संबंधित समस्याओं का क्या निराकरण होगा जिनको अभी नागरिकता दे दी जाएगी। तो ये पूरा मामला है, इसलिए जो पिटीशन डाला गया था कि अभी फिलहाल सीएए को लागू करने से आप रोक दीजिए, उस पर स्टे लगा दीजिए जब तक कि फाइनल आपकी कोर्ट की सुनवाई नहीं हो जाती है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि देखिए मैटर ये होता है कि जुडिशरी और जो कार्यपालिका है ना उसको हमेशा क्या है, सेपरेशन और पावर का रूल है, पृथक्करण का सिद्धांत यहीं पर काम करता है कि जो काम जुडिशरी का है वो जुडिशरी करेगी, जो काम आपकी विधायिका और कार्यपालिका का है वो वो करेंगे। अब हम हर मुद्दे में क्या नहीं कर सकते, उन पर रोक नहीं लगा सकते। तो फिलहाल हम सीएए के लागू होने पर कोई भी रोक नहीं लगा पाएंगे। अप्रैल 9 यानी कि 9 अप्रैल को फिर से हम इसकी चर्चा करेंगे, हम इसको क्या करेंगे, सुप्रीम कोर्ट की बैठक होगी और उसमें ये डिसाइड करेंगे कि सीएए के ऊपर फर्दर क्या अपडेट्स होनी चाहिए या क्या डेवलपमेंट्स होना चाहिए। लेकिन फिलहाल सीएए को सुप्रीम कोर्ट ने स्टे लगाने से मना कर दिया है। तो अभी जो भी लोग नागरिकता लेना चाहते हैं डॉक्यूमेंटेशन फाइल करके, वो क्या कर सकते हैं, सीएए के थ्रू नागरिकता ले सकते हैं।
तो ये पूरा मुद्दा था फिलहाल। तो यही मुद्दा था कि सीएए को रोकने की बात की गई थी, पिटिशनर्स ने बोला था कि प्लीज़ इसको रोक दीजिए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने उसको डिनाई कर दिया है स्टे लगाने से। तो ये कुछ न्यूज़ हुई है आपके, क्योंकि सीएए के बारे में हम प्रीवियस में बहुत अच्छे से डिस्कस कर चुके हैं। साथ के साथ मैंने अलग से एक 30-40 मिनट का सीएए का वीडियो भी बनाया हुआ है, जिसमें पूरी मैंने, अ, डिटेल से उसकी चर्चा की हुई है, पूरे उसके, अ, पॉजिटिव्स, उसके नेगेटिव्स और पूर्वोत्तर राज्यों के लिए क्या मुद्दे हैं, सीएए का हमारे भारत के लिए क्या आर्थिक और बेनिफिट्स हैं, सारी चीज़ें मैंने एक अलग से वीडियो बनाया हुआ था 30-40 मिनट का, उसमें मैंने डिस्कस किया है। तो आप उस वीडियो को भी जाकर देखेंगे तो बिल्कुल आपको एक, एक होलिस्टिकली, अ, अ, कॉन्सेप्ट क्लियरिटी मिल जाएगी। इसलिए मैं बार-बार उस चीज़ों को रिपीट यहाँ पर नहीं कर रही हूँ। हम उसके अलावा जो इम्पोर्टेंट हमारे न्यूज़ हैं हम उसको देख लेते हैं। तो ये दूसरा न्यूज़ है बाबा रामदेव से रिलेटेड है। अब योगा को इंडिया में फेमस करने का सबसे बड़ा क्रेडिट अगर किसी व्यक्ति को जाता है तो ये इनको जाता है। बाबा रामदेव ने योग को घर घर तक पहुंचा दिया, इसमें कोई शक की बात नहीं है। लेकिन अभी फ़िलहाल क्या हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट ने इनके लिए समन जारी किया है। समन क्यों जारी किया है, पहले हम हाईलाइट देख लेते हैं कि SC issue summon to Ramdev in Patanjali misleading ads के लिए। समन बाबा रामदेव के ऊपर इसलिए जारी किया गया है क्योंकि ये क्या करते हैं, भ्रामक प्रचार करते हैं अपने प्रोडक्ट्स का। जैसे कि आपने इनका देखा होगा, ये कुछ आयुर्वेदिक की दवाइयाँ निकालते हैं और बोलते हैं कि इससे बिल्कुल हंड्रेड परसेंट इलाज हो जाएगा किडनी का, लीवर का, मतलब बहुत क्या है, श्योर शॉट हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ ये अपने आयुर्वेदिक दवाएँ निकालते हैं। ऐसी दवाइयाँ, आयुर्वेदिक दवाइयाँ जिन पर रिसर्च कम हुई है, क्लिनिकली इतना प्रूवन नहीं है कि वो हार्ट पेशेंट को या फिर किडनी या लीवर के पेशेंट को बिल्कुल बेनिफिट कर सकता है। तो वो क्या करते हैं, मिसलीडिंग जो भ्रामक जो है वो प्रचार करते हैं अपने प्रोडक्ट्स का। इसके लिए सुप्रीम कोर्ट ने पिछले साल नवंबर 21 में, यानी कि 2023 में 21 नवंबर को सुप्रीम कोर्ट ने इनके ऊपर मामला दर्ज करते हुए, सुनवाई करते हुए इनको बोला था, वार्निंग दी थी कि आगे से आप इस तरीके के मिसलीडिंग जो प्रचार हैं वो नहीं करेंगे, भ्रामक प्रचार नहीं करेंगे। पर इनको किसी का खौफ नहीं है। इन्होंने सुप्रीम कोर्ट के सजा सुन, इस बात को बोलने के दूसरे ही दिन क्या किया, प्रेस कॉन्फ्रेंस की और फिर वहाँ पर सेम चीज़ें इन्होंने बोली, डॉक्टरों को क्रिटिसाइज़ किया, एलोपैथिक दवाओं को क्रिटिसाइज़ किया और बोला कि मेरी दवाएं यानी कि मेरी पतंजलि के जो बैनर तले बनी हुई दवाएँ हैं वो ज़्यादा इफेक्टिव हैं एज कंपेयर टू जो एलोपैथिक दवाएं हैं। तो इसके लिए फिर से इनके खिलाफ मामला गया सुप्रीम कोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट ने मा-, अ, किसमें क्या किया, वार्निंग देते हुए बोला, एक तो समन जारी किया कि अब आप अभी तक तो वकीलों के थ्रू बातचीत कर रहे थे हम आपको, लेकिन अब आपको खुद आना पड़ेगा। तो समन जारी किया है, उन्होंने बोला कि अब आप कोर्ट में पेश होइए और इस तरीके की हरकत बार-बार टॉलरेट नहीं की जाएगी और अगर फिर से इन्होंने ऐसा कुछ किया तो कोर्ट इस, कोर्ट क्या करेगी, इन पर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट यानी कि अवमानना का पूरा इल्ज़ाम लगाएगी। तो ये है पूरा मुद्दा।
ये थोड़ा सा हमारे जानकारी के लिए था, इसलिए मैंने यहाँ पे इसको डिस्कस किया। न्यूज़पेपर की बिल्कुल फ्रंट पेज पे अगर ये न्यू, दो न्यूज़ आई तो मैं स्किप तो नहीं कर सकती इसको। चलिए अब हमारा जो मेन मुद्दा है शुरू होता है यहाँ से। ये हमारा एडिटोरियल है, क्या है, एमएसपी के ऊपर एक बहुत ही अच्छा आर्टिकल है। तो इसमें बोला गया है क्या, पहली बात तो ये कि guaranteed MSP is an ethical imperative. तो इसमें बोला गया है कि एमएसपी देना क्यों ज़रूरी है जो किसानों के लिए एमएसपी, और इसमें इस चीज़ का समर्थन किया गया है कि किसानों की जो मांग है एमएसपी को लेकर के वो भी बिल्कुल जायज़ है। उन्होंने कुछ चीज़ें बताई है, इसमें बोला है कि देखिए अभी भी जो होता कमे एक शांता कुमार कमेटी थी, उन्हें उन्होंने 2015 में अपनी एक रिपोर्ट दी थी और उसमें बोला था कि सुप्रीम जो एमएसपी है अभी भी मात्र 6% लाभ ही मिल पाता है एमएसपी का। मतलब कि जो चीज़ें डिसाइड की गई थी कि एमएसपी के थ्रू किसानों को लाभ पहुंचाया जाएगा, उसमें क्या है, सिर्फ 6% लाभ ही इसका किसानों को मिल पाया है। ये एक शांता कुमार कमेटी थी, इनकी रिकमेंडेशन थी, अनुशंसा थी, या कहना चाहिए एक रिपोर्ट थी। तो शांता कुमार जी का नाम याद रखिएगा, ये आपके आंसर राइटिंग के लिए काम आएगा बहुत। तो 2015 में जब शांता कुमार जी ने ये चीज़ें बोली थी, तब से ये मुद्दा और ज़्यादा देखने के लिए क्या है कि लोगों का ध्यान आकर्षित कर, किया इस मुद्दे ने कि वाकई में एमएसपी को जिस उद्देश्य से लाया गया था क्या वो अपने काम को पूरा कर पा रहा है या नहीं कर पा रहा है। देखिए एमएसपी में लगभग 23 फसलों को शामिल किया गया है। 23 फसलों में से ये 23 फसलों में जो एमएसपी जारी की गई है उसमें से मात्र दो, जो चावल और गेहूं, ये दोनों ही बड़े प्रोडक्ट्स हैं या फसल हैं जो बड़े मात्रा में भारत में उत्पादन भी होता है और क्या होता है, यूज़ भी होता है। सबसे ज़्यादा खाद्य अनाज की कोई बात की जाए तो चावल और गेहूं का नाम आता है। तो एमएसपी में इन्हीं दो जो उत्पादों को क्या किया गया है, ज़्यादा प्राथमिकता दी गई है, ज़्यादा प्रेफरेंस दी गई है। और एमएसपी में जो भी चीज़ें मेंशन की गई थी सरकार की तरफ से, उनके तहत केवल इन दो प्रोडक्ट्स को ही एमएसपी के रेट पर अभी फ़िलहाल खरीदा जा रहा है। तो जो किसानों की मांग है, अभी फ़िलहाल जो विवाद चल रहा है किसानों का पूरा एमएसपी को लेकर के, वो यही है कि आपने अगर 23 चीज़ों को, 23 अनाज को क्या किया है, आधिकारिक रूप से घोषित किया है कि इन पर एमएसपी मिलना चाहिए, तो आप उसको फॉलो भी करिए और सभी 23 जो अनाज हैं उनको क्या करिए, एमएसपी रेट पर खरीदिए। तो ये पूरा मुद्दा था। तो इसमें यही बताया गया है कि देखिए इसमें सिक्स परसेंट जो फार्मर के बारे में जो मैंने अभी डाटा बताया वो, साथ के साथ इसमें यह भी बताया गया है कि अभी फ़िलहाल क्या है, एमएसपी के थ्रू ट्वेंटी, ट्वेंटी टू परसेंट तक की क्या दी जाती है, सब्सिडी दी जाती है, या यूँ कहना चाहिए कि 22% क्या है एक्स्ट्रा जो लाभ है वो दिया जाता है। हम आगे चर्चा करेंगे कि एमएसपी क्या होता है। फिलहाल ओवरव्यू के लिए मैं ये बता दूं कि किसी भी अनाज को जो मार्केट में रेट चल रहा है उस रेट से तुलना करके किसानों की जो भी उस अनाज को उत्पादित करने में जो भी लागत लगती है, जो भी कॉस्ट लगता है, उस कॉस्ट को साथ के साथ मार्केट में उसका क्या रेट चल रहा है उसको मेजर करके एक क्या किया जाता है, एक एक फिक्स प्राइस सेट कर दिया जाता है एमएसपी के थ्रू और सरकार की तरफ से उसी प्राइस पर किसानों से वो अनाज खरीदा जाता है। तो ये होता है एमएसपी। एमएसपी का फुल फॉर्म ही क्या होता है? न्यूनतम समर्थन मूल्य, यानी कि इस मूल्य से जो भी मूल्य फिक्स किया गया है उससे कम में किसानों से खरीदारी नहीं की जा सकती, ठीक है। हमेशा उस मूल्य पर, एमएसपी पर या फिर उससे ज़्यादा से की रेट से ही अनाज खरीदा जाएगा। फिलहाल ये तो ये बोला गया था कि अभी जो एमएसपी दिया जा रहा है वो लगभग अनाज के लागत, उत्पादन लागत और बाजार मूल्य के हिसाब से 22% ही है वो। मतलब कि एक किसान को कोई भी अनाज उगाने के लिए जितनी लागत लग रही है और उस अनाज का मार्केट में जो प्राइस चल रहा है उसको अगर कंपेयर किया जाए तो अभी जो एमएसपी दिया जा रहा है किसानों को वो उनकी कुल लागत का केवल 22% ही है। जिसको स्वामीनाथन, जो एम एस स्वामीनाथन जी थे, उन्होंने बोला था कि इस 22% को आपको 50% तक करना चाहिए। इसी एडिटोरियल में ये मेंशन किया गया है। तो देखिए यहाँ से आपको दूसरा डाटा मिल गया कि एम एस स्वामीनाथन जी ने जो क्या किया था, जो हमारे भारत में हरित क्रांति के जनक थे, उन्होंने बोला था कि एमएसपी जो है वो जो भी उत्पादन लागत है अनाज का उसका 50% तक होना चाहिए। लेकिन अभी फ़िलहाल सरकार कितना दे रही है, जो भी दे रही है वो लगभग 22% ही है। तो इसलिए ये बोला गया है कि एमएसपी अगर आप 22% फिलहाल दे रहे हैं तो उसको बढ़ा देंगे तो बहुत कुछ ज़्यादा नुकसान आपका नहीं होगा, क्योंकि स्वामीनाथन जी ने तो ये रिकमेंड किया ही हुआ है, भाई पढ़े लिखे बहुत ही बड़े वैज्ञानिक थे वो, उन्होंने कोई बात ऐसी हवा में तो बोल दी नहीं होगी। तो अगर उन्होंने बोला है कि 50% होना चाहिए किसी भी अनाज के उत्पादन लागत का 50% उनको एमएसपी के रूप में मिलना चाहिए, तो ये आप कर सकते हैं। ये गवर्नमेंट के लिए बात बोली गई है कि इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो ये पूरा एमएसपी का मुद्दा है, ये पूरे इस आर्टिकल में बोला गया है। देखिए मैंने अभी जो बात बोली स्वामीनाथन जी वाली, ये 50% का प्रॉफिट वाला, ये 50% प्रॉफिट मार्जिन की बात की गई थी स्वामीनाथन जी के द्वारा। और सबसे पहले जो मैंने शांता कुमार जी की अनुशंसा बताई उसमें क्या बताया कि अभी मात्र 6% किसानों को ही इससे सही लाभ मिल रहा है, और उसमें भी किन लोगों को सबसे ज़्यादा लाभ मिल रहा है, जो चावल और गेहूं का प्रोडक्शन करते हैं, क्योंकि इन्हीं दो जो फसलों पर या इन्हीं दो अनाजों पर क्या है सबसे ज़्यादा एमएसपी फ़िलहाल में दिया जाता है। एक आपकी खरीफ की फसल है, अभी आगे हम ये भी देखेंगे कि कौन सी फसल खरीफ है कौन सी फसल रबी है। तो चावल के बारे में, चावल को सबसे ज़्यादा एमएसपी दी जाती है रबी खरीफ फसलों में, और गेहूँ जो रबी फसल में आता है उसको सबसे ज़्यादा एमएसपी दी जाती है। इसीलिए किसान क्या करते हैं, इन्हीं दो फसलों को सबसे ज़्यादा उगाते हैं। जैसे कि पंजाब, हरियाणा के जो किसान हैं वो क्या करते हैं, इन्हीं दो फसलों को सबसे ज़्यादा उगाते हैं। तो सबसे ज़्यादा एमएसपी का लाभ इन दो राज्यों के लोगों को ही मिल रहा है। बाकी बहुत सारे राज्य ऐसे हैं जो क्या कर रहे हैं, सफ़र कर रहे हैं। बहुत सारे राज्यों के किसान जो हैं दिन पर दिन सुसाइड वगैरह की खबरें आती रहती हैं। उसका कारण यही है कि उनको क्या है, उनका जो भी लागत है, एक अनाज को उत्पादित करने में जो भी उनकी लागत है वो पूरा उनको बेनिफिट उसका नहीं मिल पा रहा है। इससे सुसाइड के भी मामले बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, ठीक है। तो ये पूरा एडिटोरियल में बोला गया है।
और इसके बारे में हमने ये तो ओवरव्यू ले लिया कि क्या है क्या नहीं है। अब हम देख लेते हैं, इसी आर्टिकल में मेंशन है कुछ एपीएमसी एक्ट के बारे में बोला गया है। इसमें बोला गया है कि जो ये एपीएमसी एक्ट के थ्रू आपने कृषि विपणन के लिए जो भी आपने आयोग बना दिया है, क्या होता है, जो एमएसपी है, जो मार्केट में किसान बेचने जाता है तो वहाँ पर क्या कहते हैं, एक तरीके से जो ब्रोकर बैठे होते हैं वो ब्रोकर क्या करते हैं, किसानों का जो अनाज है वो दूसरी कंपनियों को या उद्योगों को बिकवाने का काम करते हैं। तो वो क्या करते हैं, बीच में बहुत सारा कमीशन खा जाते हैं, या जो एमएसपी पे तय है चीज़ें, मतलब मान लीजिए सरकार ने तेईस अनाजों के ऊपर एमएसपी को लागू करने की बात की है, लेकिन उसको कागजी फॉर्म में बिल्कुल वैलिड वैलिड नहीं किया गया है रूल बना करके कि अगर इसके अलावा किसी ने इस तरीके का इलीगल काम किया तो उनके ऊपर क्या कार्रवाई होगी, ये अभी तक नहीं हो पाया है। तो इस वजह से क्या होता है कि किसानों का बहुत ज़्यादा शोषण होता है। जब वो मार्केट में बेचने के लिए जाते हैं अपने अनाज, तो उनको उनके अनाज लागत का सही जो रिटर्न मिलना चाहिए वो नहीं मिल पाता है। तो इसकी इस आर्टिकल में इसके बारे में भी मेंशन किया गया है कि जो ये व्यवस्थाएं हैं इनको थोड़ा सा क्या करना चाहिए, मजबूत करना चाहिए, अच्छा करना चाहिए, सो that कि ये लूप होल्स जो हैं ख़त्म होंगे, तभी जाके किसानों को लाभ मिल पाएगा। तो ये पूरा मैटर है। अब देख लेते हैं हमारा एमएसपी से रिलेटेड हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो एक आपके एग्जाम में पूछी जाती हैं। तो सबसे पहले एमएसपी होता क्या है, एमएसपी का मैंने फुल फॉर्म स्टार्टिंग में ही बताया कि ये न्यूनतम समर्थन मूल्य है, ठीक है। तो मिनिमम सपोर्ट प्राइस कहने का क्या मतलब है कि इसके इतना तो दिया ही दिया जाएगा, इससे कम नहीं दिया जाएगा, ठीक है। इससे कम नहीं का मतलब क्या है, ये एक तरीके से बार सेट कर दिया गया कि किसी भी अनाज को, सपोज वो अगर चावल है या गेहूं है, तो जो एमएसपी उसके लिए मान लो चावल के लिए पच्चीस सौ रुपये की अगर एमएसपी सेट की गई है तो इससे कम रेट पे चावल नहीं खरीदा जाएगा। ये होता है एमएसपी का पूरा मामला। न्यूनतम समर्थन मूल्य कहने का मतलब है कि ये न्यूनतम है, इससे कम तो नहीं ही खरीदोगे आप, जो भी मार्केट में लोग खरीदने वाले खरीदार होते हैं, इससे कम पे तो नहीं खरीदेंगे। हाँ, आप चाहें तो इसको बढ़ा जरूर सकते हैं, लेकिन ये न्यूनतम समर्थन मूल्य है, यानी कि इतना तो आपको देना ही पड़ेगा एक किसान को अनाज खरीदने से पहले। तो ये हुआ एमएसपी। अब ये किसके द्वारा, तो भारत सरकार के अंदर जो कृषि मंत्रालय आता है, कृषि मंत्रालय के अंदर ही एक जो है आयोग है जिसको क्या कहते हैं, कृषि लागत और मूल्य आयोग। इसको क्या कहते हैं अंग्रेजी में, सी ए सी पी। कृषि लागत और मूल्य आयोग जो है वो क्या करता है, एमएसपी के लिए मार्केट के जो भी मार्केट में रेट चल रहा है उसको, और साथ के साथ किसानों को उस अनाज को उत्पादित करने में क्या लागत लगी उसको, दोनों को तुलना करके एक फिक्स एमएसपी का रेट तय करता है। तो सी ए सी पी जो है वो क्या करता है, एमएसपी की रेट को तय करता है या निर्धारित करता है। लेकिन यहाँ पर एक मैटर सी सी ई ए का भी आता है जो कि हम आगे चर्चा करेंगे कि मूल्य तो एमएसपी का ये तय करते हैं, लेकिन अंतिम निर्णय जो है ये आर्थिक मामलों की जो मंत्रालय है या कमेटी है सी सी ई ये तय करती है कि वाकई में एक्चुअल एमएसपी होगी क्या, ठीक है। सपोज इन्होंने बोल दिया कि पच्चीस सौ रुपये का आपको चावल खरीदना है, ये एमएसपी है। अगर इनको ये वैलिड लगेगा, सही लगेगा तो ये पच्चीस सौ कर देंगे, नहीं तो ये उसको बढ़ा सकते हैं, थोड़ा बहुत घटा सकते हैं। तो अंतिम निर्णय लेने वाली अथॉरिटी कौन है? सीसीईए है। लेकिन अगर पेपर में पूछा जाए कि एमएसपी तय कौन करता है, तो जो ये कृषि लागत और मूल्य आयोग है ये एमएसपी तय करती है। ये यहाँ पर आपको कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए क्योंकि इस तरीके के प्रश्न आपसे बनते हैं। एमएसपी की घोषणा कब की जाती है? तो साल में दो बार ये किया जाता है। अगर आपसे स्टेटमेंट बन जाए कि साल में एक बार किया जाता है तो बिल्कुल भी नहीं, साल में दो बार एमएसपी तय की जाती है, एक बार खरीफ के लिए और फिर रबी के लिए। तो दो सीज़न होते हैं ना हमारे यहाँ, बीच में दो, एक जायद फसलों के लिए दो महीने का समय होता है जो कि आपका गर्मियाँ में आता है, मई जून वगैरह। तो एक जो खरीफ वाला सीज़न है और दूसरा जो रबी वाला सीज़न है, तो साल में दो बार जो है वो एमएसपी की टाइम टाइम पे घोषणा होती है। तो ये पूरा मुद्दा है, मैंने पहले ही बता दिया कि इसको कौन लागू करता है, C C A C C A P. तो C C A P, C A C P, माफ़ कीजिएगा, तो सी ए सी पी क्या है, मैंने पहले ही बताया कि कृषि मंत्रालय के अंतर्गत आने वाला एक आयोग है जो एमएसपी की क्या है, मूल्य निर्धारित करता है। इसकी स्थापना कब हुई है, 1965 में। ऐसे भी आपसे क्वेश्चन पूछता है आयोग वगैरह से रिलेटेड, इसलिए मैंने इसको यहाँ पे लगाया है कि सी सी ए सी पी की स्थापना कब हुई है, 1965 में इसकी स्थापना हुई है। और जो आर्थिक मामलों की मैंने कमेटी की बताई कि सी सी ई ए है जो कि क्या करता है, एमएसपी के ऊपर में फाइनल निर्णय लेता है, उसकी अध्यक्षता कौन करते हैं, प्रधानमंत्री। तो देखिए मोदी जी हैं यहाँ पर, फाइनल अथॉरिटी उनके पास में है कि एमएसपी क्या देना है। ये तो रिकमेंड कर देते हैं सी ए सी पी, कृषि लागत और मूल्य आयोग, ये रिकमेंड कर देते हैं कि इतना एमएसपी दिया जाना चाहिए, लेकिन जो फाइनल वर्डिक्ट है या फाइनल जो निर्णय है वो प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में ये सी सी ई ए लेती है। आर्थिक मामलों की कैबिनेट समिति जो है वो ये पूरा मामला देखती है। तो I hope आपको यहाँ से कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। अब मैंने स्टार्टिंग में ही बताया कि लगभग तेईस फसलों के ऊपर क्या किया जाता है, एमएसपी दी जाती है, जिसमें से बाईस फसलें, अब कहीं-कहीं पर आपको दिखेगा बाईस तेईस फसल, कहीं पे आपको दिखेगा चौबीस फसल, तो कई जगह पे डाटा का मिसमैच होने की वजह से कंफ्यूजन होता है। फिलहाल क्या है कि बाईस फसलों को क्या दिया जाता है, एमएसपी, और एक फसल जो होती है उसके ऊपर दिया जाता है एफआरपी। ठीक है, तो टोटल तेईस फसलें हैं एमएसपी के ऊपर अगर देखा जाए तो, लेकिन ये तेईस नहीं है, बाईस फसलों को एमएसपी दी जाती है। ये एक क्वेश्चन आपसे अलग से बनता है। और एक जो फसल होती है गन्ने की, उसके ऊपर क्या दिया जाता है, एफआरपी। अब मैं उसको भी चर्चा करूंगी, यहाँ से कोई भी आपका कंफ्यूजन नहीं होगा, सारी चीज़ें क्लियर होके ही जाएंगी। तो जो एक एफआरपी है, अब एमएसपी और एफआरपी में क्या अंतर है, एमएसपी में ये है कि एमएसपी जो है वो आपके खरीफ और रबी की फसलों पे दिया जा रहा है, जो गेहूं, चावल हुए, कपास हुए, बाजरा हुआ, मक्का हुआ, इन सारी फसलों पे। लेकिन ये जो एफआरपी है ये केवल और केवल गन्ने के लिए लागू किया जाता है। और अंतर ये है कि ये चीनी उद्योग में जो लोग होते हैं, चीनी उद्योग के जो मालिक होते हैं, उनके लिए ये होता है कि अगर कोई किसान आपके पास गन्ना बेचने के लिए आता है तो जो इसका फुल फॉर्म क्या है, फेयर एंड रिम्यूनरेटिव प्राइस, ठीक है, उचित मूल्य का ये एक तरीके का उचित मूल्य प्राइस है। और ये चीनी उद्योगों के लिए है कि जब कोई किसान आपके पास गन्ना बेचने के लिए आता है तो आपको इस रेट पर जो ये तय की जाएगी सरकार के द्वारा, इसी रेट पर गन्ना खरीदना है, ठीक है। तो आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि एमएसपी और एफआरपी में क्या अंतर है। ये क्वेश्चन आपसे कभी बन सकता है, तो आपको ध्यान में रखना है कि 22 जो फसलें हैं उनके लिए एमएसपी तय की जाती है जो कि केंद्र सरकार करती है, लेकिन एम जो गन्ना है उसके लिए एफआरपी तय की जाती है। और ये क्या होता है, केंद्र सरकार के साथ साथ राज्य सरकारों को भी यहाँ पे थोड़ी अथॉरिटी दी जाती है कि वो अपने राज्य के हिसाब से एफआरपी की प्राइस में कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो ये एक बेसिक डिफरेंस है। साथ के साथ अब हम देख लेते हैं कि एमएसपी में कौन शामिल है। तो इसमें देखिए मैंने पहले बताया कि धान, गेहूं, दलहन और तिलहन फसलें शामिल हैं, ठीक है। अब आप इन, आपके लिए ये होमवर्क रहेगा कि जाकर आपको देखना है कि इन फसलों में कितने तिलहन की फसलें हैं, कितने आपकी जो दलहन की फसलें हैं, ये सब आपको देखना है, कितनी वाणिज्यिक फसलें हैं, ये सब आपको देखना है, ये आपका होमवर्क रहेगा, ठीक है। अब हमने एफ आर की एफ आर पी के बारे में देख ही लिया कि केवल और केवल गन्ना के लिए ये लगाया जाता है और इसको, इसमें क्या होता है, उत्पादन लागत और जो मार्जिन होता है ना, प्रॉफिट का मार्जिन होता है, इन दोनों को कैलकुलेट करके ये तय किया जाता है एफ आर पी। तो आई होप आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। देखिए एफ आर पी और एम आर पी की प्राइस जो है उसमें दो बेसिक अंतर है। एक तो ये कि जो एफ आर पी है वो केवल गन्ना के लिए, दूसरा ये कि एफ आर पी की गणना में केवल उत्पादन लागत और लाभ पे जो मार्जिन, लाभ मार्जिन जो मिलना चाहिए वो मिलता है। लेकिन जब एम एस पी तय की जाती है तो उसमें क्या-क्या देखा जाता है, उत्पादन की लागत भी देखी जाती है, जो मार्जिन ऑफ प्रॉफिट मिलना चाहिए ना, प्रॉफिट जो किसान को कुछ मिलना चाहिए वो भी देखा जाता है, साथ के साथ बाजार मूल्य भी देखा जाता है। तो ये एक बेसिक डिफरेंस है। एमएसपी में क्या है, बाजार मूल्य को भी कंसिडर किया जाता है, लेकिन एफआरपी में केवल उत्पादन लागत और उसके साथ साथ लाभ मार्जिन को देख करके पूरा एफआरपी तय किया जाता है। तो आई होप अब यहाँ से आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा। और आई थिंक मुझे ये लगता है कि ये टॉपिक आपको कहीं पे भी किसी ने नहीं बताया होगा जो मैंने यहाँ पर डिस्कस किया है, ठीक है। चलिए अब देख लेते हैं कि अभी फ़िलहाल क्या किया था केंद्र सरकार ने। अभी रबी का सीज़न चल रहा था, ठंड के टाइम में क्या होता है, रबी का सीज़न चल रहा होता है अक्टूबर नवंबर वाला टाइम, तो उसमें क्या किया था, गेहूं में जो है, गेहूं की एमएसपी में सबसे ज़्यादा बढ़ोतरी की गई थी। तो आपसे ये भी क्वेश्चन पूछता है और ये आपका काम है कि जब जब खरीफ और रबी की फसलें अपडेट होती हैं इनके एमएसपी में, तो आपको जा करके देख लेना है कि किस फसल में एमएसपी सबसे ज़्यादा बढ़ाई गई है और किस में एमएसपी को कम किया गया है, क्योंकि इस तरीके के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। फिलहाल लेटेस्ट डाटा अभी देखेंगे तो गेहूं का जो एमएसपी है उसमें सबसे ज़्यादा बढ़ोतरी की गई थी इस रबी सीजन के समय में। तो ये क्वेश्चन आपको देखना है। अब हम देख लेते हैं कि खरीफ की फसल कौन सी होती है और रबी की फसल कौन कौन सी होती है। तो खरीफ फसलों में देखिए दो, उत्तर भारत में थोड़े एक दो फसल इधर उधर होते हैं और दक्षिण भारत में एक दो फसल कुछ अलग होती हैं। बाकी ओवरऑल इंडिया में एक सीजन में एक टाइप की ही फसलें उगती हैं, लेकिन क्षेत्र के हिसाब से, भौगोलिक स्थिति के संरचना के हिसाब से कुछ चीज़ें, कुछ फसल अलग भी उगाई जाती हैं। तो उत्तर भारत में जब खरीफ फसल की बात आएगी तो इसमें धान, बाजरा, मक्का, ज्वार, मूंगफली, उड़द, मूंग और सोयाबीन आएगा। अब मैं इसको यहाँ पर क्यों डिस्कस कर रही हूँ, क्योंकि आपसे कई बार UPSC में आपने देखा होगा पीवाईक्यू उठा करके, तो उसमें चार पांच फसलों के नाम दिए जाते हैं और उसमें से पूछा जाता है कि इसमें से कौन रबी की फसल है, कौन खरीफ की फसल है। तो ये आपको पता होना चाहिए कि एटलीस्ट चार पांच तो पता होना चाहिए, सो that आप एलिमिनेट करके आंसर तक पहुँच पाओ कि कौन सी रबी की फसल है, कौन सी खरीफ की फसल है। तो देखिए धान, बाजरा, धान, बाजरा, मक्का, ज्वार, मूंगफली, उड़द, मूंग और सोयाबीन, ये सारी जो खरीफ फसलों में आती हैं जो कि उत्तर भारत में उगाई जाती हैं। साथ के साथ कपास, तिल, रागी, ये सब अन्य कुछ खरीफ फसलें हैं जो दक्षिण भारत में उगाई जाती हैं। तो आपको ये पता होना चाहिए, एटलीस्ट चार पांच पता होना चाहिए मेजर, जैसे कि धान हुआ, मक्का हुआ, जो मोटे अनाज हैं, जो अभी millet year, international millet year घोषित किया गया था 2023 को। अब आपको कमेंट में ये बताना है कि 2024 को कौन सा ईयर घोषित किया गया है, ये आपको बताना है कमेंट करके। तो खरीफ की फसलों में कौन कौन से हैं मेजर है? धान, बाजरा, मक्का, ज्वार, मूंगफली, सोयाबीन, तिल, मूंगफली, कपास, ये सारी चीज़ें खरीफ की फसलों में आती है। रबी की फसलों में क्या आता है? जो गेहूं वगैरह है, जैसे कि देखिए यहाँ पर है गेहूं, जौ, सरसों, चना, मटर, अलसी, तो ये सारे कुछ रबी की फसलें हैं। अब आपको नाम ध्यान से एक जगह लिख के और याद कर लेना है, एटलीस्ट चार पांच खरीफ की फसल, चार पांच रबी की फसल, क्योंकि ये आपसे एग्जाम में पूछा जाता है। तो ये जो पूरा एडिटोरियल था उससे रिलेटेड ये हमने पूरा डिस्कस कर लिया। इससे कोई भी प्रश्न आपका बनेगा अब तो छूटेगा नहीं एमएसपी से रिलेटेड, और किसान आंदोलन की वजह से ये मुद्दा हाईलाइटेड है तो आपसे प्रश्न बनने की संभावना बिल्कुल है। अब जो एक और चीज़ यहाँ पर बहुत हाईलाइटेड रहती है कि जो भारतीय सब्सिडी है, इंडियन सब्सिडी है, इसके लिए जो डब्ल्यूटीओ में बार-बार मुद्दा उठता है कि ये जो अपने किसानों को इतनी सब्सिडी दे रहे हैं ये सही नहीं है। इंटरनेशनल लेवल पे जो डब्ल्यूटीओ है और उसके अन्य देश हैं वो हमेशा भारत के खिलाफ इस के ऊपर बोलते हैं कि जो भारत है अपने किसानों को ज़रूरत से ज़्यादा एमएसपी दे रहा है। तो देखिए भारत सरकार भी दुविधा में फंसी हुई है। एक तरफ जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है वो कहता है कि भाई तुम बहुत ज़रूरत से ज़्यादा दे रहे हो सब्सिडी, और जो इंडिया के किसान है वो कह रहे हैं कि 22% से आपको 50 ही तो करना है, क्या इतनी बड़ी प्रॉब्लम है। अभी 22 दे रहे हैं तब तो ये डब्ल्यूटीओ पीछे पड़े हुए हैं वहाँ के देश, 50 देंगे तो पता नहीं क्या होगा। तो डब्ल्यूटीओ का एक कंसर्न है, डब्ल्यूटीओ तीन तरीके के बॉक्स बनाता है सब्सिडी देने के मामले में, चाहे वो पर्यावरण से संबंधित उत्पाद हो, चाहे वो कृषि से संबंधित उत्पाद हो, चाहे वो उद्योगों से संबंधित उत्पाद हो। तो डब्ल्यूटीओ क्या करता है, एक बॉक्स जारी करता है। एक बॉक्स होती है ग्रीन बॉक्स, दूसरा होता है एम्बर बॉक्स और एक होता है ब्लू बॉक्स और एक ऑरेंज बॉक्स भी होता है, ठीक है। तो तीन चार तरीके के बॉक्सेस हैं डब्ल्यूटीओ के। ये बेसिकली क्या होते हैं, किस उत्पाद को सब्सिडी कितनी देनी है इसके आधार पर ये दो तीन बॉक्स हैं। तो आपसे आप UPSC में ही प्रीवियस ईयर में एम्बर बॉक्स के बारे में पूछा गया था एक बार, तो आप उसको जा करके देखिएगा। फिलहाल मैं यहाँ पे डिस्कस करती हूँ कि ग्रीन बॉक्स में क्या होता है। देखिए ग्रीन बॉक्स क्या है, एक तरीके से नाम में ही है ग्रीन, ग्रीन सिग्नल है, मतलब कि गो फॉर इट। ग्रीन सिग्नल में यह है कि जो वस्तुएं या जो अनाज इसमें शामिल होते हैं ग्रीन बॉक्स में, उनके ऊपर सब्सिडी देने के मामले में कोई भी बाधा, कोई भी दबाव नहीं है। बिल्कुल आप स्वतंत्र रूप से अपने यहाँ के लोगों को ग्रीन बॉक्स में जो चीज़ें शामिल हैं उस पर सब्सिडी दे सकते हैं। तो ग्रीन बॉक्स जो क्या करती है, सब्सिडी को रोकती नहीं है डब्ल्यूटीओ की, ये अनुमति देती है कि आप कुछ उत्पादों पर सब्सिडी दे सकते हैं, ठीक है। लेकिन एम्बर बॉक्स में क्या होता है, एम्बर बॉक्स में ये होता है कि उस पर सब्सिडी दे तो सकते हैं, लेकिन क्या है उस पर कुछ एक आ, आ, कहना चाहिए एक तरीके का दबाव है या कुछ एक क्राइटेरिया या रूल सेट किया गया है कि इससे ऊपर नहीं, इससे ज़्यादा नहीं, इससे कम नहीं, इस तरीके का। तो एक पॉलिटी में जो टर्म चलता है ना, युक्ति युक्त निर्बंधन का, मतलब कि क्या है कि आपको कहीं पर स्वतंत्र रूप से घूमने की तो आज़ादी है, लेकिन अगर आप किसी जनजाति क्षेत्र में चले जाते हैं तो वहाँ पर आप नहीं जा सकते, वहाँ पर आपको जाने की रिस्ट्रिक्शंस है। तो युक्तियुक्त निर्बंधन वैसा ही काम एम्बर बॉक्स का है कि कुछ मामलों में आप सब्सिडी तो दे सकते हैं, लेकिन उसमें कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं, मतलब कुछ रूल्स हैं, इसके बियॉन्ड आप नहीं जा सकते। तो ये एम्बर बॉक्स का कॉन्सेप्ट है। साथ के साथ एक ऑरेंज बॉक्स भी होता है और इसी तरीके से ब्लू बॉक्स भी होता है, लेकिन फिलहाल हमारे लिए ये दो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ग्रीन बॉक्स मतलब कि ऐसे उत्पाद जिन पर सब्सिडी देने की छूट दी हुई है डब्ल्यूटीओ ने, और एम्बर बॉक्स ऐसा उत्पाद है जहाँ पर सब्सिडी दी तो जाती है लेकिन उस पर कुछ रिस्ट्रिक्शंस भी लगाई गई है। तो ये पूरे टॉपिक से रिलेटेड जितने भी बेसिक आपके प्रीलिम्स के लिहाज से क्वेश्चन बन सकते थे, मैंने बिल्कुल वैसे ही पूरे फैक्ट यहाँ पर आपको पीपीटी में शामिल किया है और वो पूरी चीज़ें डिस्कस की है। तो आई होप एक बहुत ही अच्छा आपको यहाँ से डाटा मिला होगा और आपको समझ में आई होगी चीज़ें। अगला हम चलते हैं जो हमने शशि थरूर जी के आर्टिकल के बारे में बात की थी कि the curious case of Sosamma Iype and the Vechur cow. Vechur cow क्या है, एक गाय की नस्ल है जो कि छोटी हाइट की होती है, बहुत ज़्यादा ऊंची भी नहीं, बहुत ज़्यादा छोटी भी नहीं। अब छोटी हाइट की मैंने बोला है तो मोदी जी की वो उस पिक्चर को आप इमेजिन मत करने लग जाइएगा जिसमें वो छोटी छोटी वाइट वाइट प्यारी प्यारी सी गायों के साथ में सैर कर रहे हैं, उनको चारा खिला रहे हैं, वो नहीं, ये दूसरी एक गाय है। वेंचुर गाय क्या है, ये हाइट में अन्य गायों से कम है, लेकिन क्या है ये विलुप्ति की कगार पर है और इनका संरक्षण नहीं किया गया है। क्या हुआ था कुछ टाइम जब ये पूरा एलपीजी वाला कॉन्सेप्ट आया था हमारे यहाँ कि बहुत ज़्यादा हम उपभोक्तावाद को प्रमोट कर रहे थे और वैश्विक लेवल पे हम क्या कर रहे थे, उत्पादन को अपना बढ़ाने के लिए क्या किया हमने, जो हमारी देसी नस्लें थीं उसको क्या किया हमने, क्रॉस ब्रीडिंग करवा के विदेशी नस्लों के साथ में दूध उत्पादन को जो है बढ़ाने के लिए हमने क्या किया, देसी हमारी जो नस्लें थीं उनको हमने क्रॉस ब्रीडिंग करवा दिया। तो उसकी वजह से क्या हुआ, वेंचुर गाय जो है, जो एक कि भारत में पाई जाने वाली एक देसी नस्ल है, वो क्या हुई है, ख़त्म होती गई धीरे धीरे, इनका संरक्षण नहीं किया गया इस वजह से। तो इसके ऊपर एक काम किया है, सोशल वर्कर हैं एक साउथ इंडिया की, सोशम्मा ईएपे जी। इन्होंने क्या किया, ये एक बे, बेसिकली क्या थी, एक पशुओं की चिकित्सक थी, साथ के साथ एक सोशल वर्कर भी हैं। तो इन्होंने क्या किया कि इनको ढूंढना शुरू किया, एक रिसर्च शुरू की इन पर अपने कुछ स्टूडेंट्स, ये प्रोफेसर भी रह चुकी हैं, तो इन्होंने क्या किया कि अपने स्टूडेंट्स के साथ मिलके ढूंढना शुरू किया, सर्च ऑपरेशन चलाया वेंचुर काऊ के लिए। एक दो गाय इनको मिली जिनका उन्होंने संरक्षण किया और उसके वजह से क्या हुआ कि अब वेंचुर काऊ की जो संख्या है वो बढ़ रही है। और जब इन्होंने ये काम करना शुरू किया तो जो स्टेट गवर्नमेंट है या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट है, उन्होंने भी इस चीज़ पर ध्यान देना शुरू किया, इनको अप्रिशिएट करना शुरू किया। और ये न्यूज़ में क्यों आई, क्योंकि इनको पिछले के पिछले साल यानी कि 2022 में इनको क्या दिया गया, पद्मश्री दिया गया, किनको, सोशम्मा ईएपे जी को, इसी काम के लिए। तो ये बहुत ही एक चर्चित व्यक्ति हैं, आपसे पर्सन ऑफ न्यूज़ में पूछा जा सकता है, पेपर में पूछा जा सकता है, तो आपको याद रखना है सोसम्मा ईएपे जी का नाम। इनको मिला है पद्मश्री कब 2022 में, और ये किसके संरक्षण का काम कर रही हैं, वेंचुर काऊ के लिए। तो यही पूरे इस आर्टिकल में शशि थरूर जी ने बताया है कि एक बहुत ही अच्छा काम किया है इन्होंने, और जब इन्होंने ये काम किया है तब जाके, जब स्टार्टिंग में जब इन्होंने शुरू किया था तब तो कोई सपोर्ट इनको नहीं मिल पाया था, लेकिन अब क्या है, बहुत स्टेट गवर्नमेंट भी साथ के साथ सेंट्रल गवर्नमेंट भी इनको बहुत ज़्यादा हेल्प कर रही है। तो ये पूरा एक मामला था शशि थरूर जी के एडिटोरियल से रिलेटेड। अब क्या है कि आपने एक बार ही देखा होगा, आई थिंक 2021 में UPSC में एक क्वेश्चन पूछा गया था, जब केरला में एक हा-, गर्भवती हाथी के मुंह में पटाखे जला करके उसको, मतलब उस हाथी की डेथ हो गई थी, हथनी की डेथ हो गई थी, तो उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया था आपके पीटी में, अगर आपको याद होगा। तो अब अगर कोई इस तरीके के जो कैटल्स वगैरह हैं जो कि न्यूज़ में हैं, तो आपसे इस पर प्रश्न बन सकता है एनवायरनमेंट वाले सेक्शन में। तो इसलिए हम क्या करेंगे, जो वेंचुर काऊ है उसके बारे में हम थोड़ा सा जानकारी ले लेंगे। 2021 के उसमें किसी को उम्मीद भी नहीं थी कि ये पूछ देगा, 21 या 22 आई थिंक, उसमें किसी को उम्मीद नहीं थी कि ये पूछ देगा कोई कि हथनी का गर्भ काल कितना होता है, लेकिन जो चीज़ें न्यूज़ में होती हैं उससे कैसे भी क्वेश्चन UPSC बना सकती है। तो इसीलिए हम यहाँ पर वेंचुर काऊ को भी डिस्कस कर रहे हैं, वेंचुर काऊ के बारे में कि ये क्या है। भारत की एक दुर्लभ और लुप्त प्राय गाय है। जैसे कि मैंने बताया कि ये लुप्त होने की कगार पर थी, अभी फ़िलहाल अभी भी है, बहुत संख्या बहुत बड़ी तो नहीं है, लेकिन ठीक ठाक अभी काम हो रहा है। तो ये वेंचुर गाय जो है भारत की एक लुप्त प्राय गाय है और ये छोटी कद की गाय होती है और उच्च दूध देने वाली इनकी क्षमता होती है। कद इनका छोटा है लेकिन ये दुग्ध उत्पादन ज़्यादा ही करती हैं, बहुत ज़्यादा नहीं करती हैं लेकिन फिर भी।
ठीक ठाक दूध देती हैं। कहाँ पर पाई जाती हैं? तो ये केरल के कोट्टायम और अलापुझा जिलों में है, ठीक है। फिलहाल में ये गाय मूल रूप से कहाँ पाई जाती है? केरल के कोट्टायम में और अलापुझा जिले में ये वेंचूर काऊ पाई जाती हैं और इनकी हज़ार से अधिक वर्षों से इनकी नस्ल जो है वो मौजूद है, लेकिन क्या है, लुप्त प्राय कैटेगरी में है। क्यों? क्योंकि इन पर ध्यान नहीं दिया गया है। हज़ार से ऊपर इनकी नस्लें हैं जो कि मौजूद है भारत में। और ये क्या होती हैं, यह नस्ल स्थानीय गायों और जर्सी गायों जैसे कि थार पाकर जैसी विदेशी गायों के क्रॉस ब्रीडिंग से विकसित हुई हैं, ठीक है। तो ये भी एक तरीके की हैं गाय जो देसी गाय है, साथ के साथ जो विदेशी गाय है उनकी क्रॉस ब्रीडिंग से भी ये बनी हुई हैं। इनकी विशेषताएं क्या है कि वेंचूर गाय का जो कद होता है वो छोटा होता है, मैंने पहले ही बता दिया है। ऊंचाई इनकी लगभग 80 से 90 सेंटीमीटर की होती है। और ये कितना दूध देती, वजन में लगभग 130 से लेकर के 150 होती हैं। मैंने पहले ही बताया कि ये लगभग 4 से 5 लीटर का दूध देती हैं। इनके दूध में बहुत ज़्यादा प्रोटीन वसा होता है जो कि लगभग हर गाय की जो दूध है उसमें पाया जाता है। तो वेंचूर गाय के बारे में है कि 2 से 3 लीटर ये दूध देती हैं। इसमें वसा की मात्रा 4.5 टू 5.5 होती है। ये कुछ इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी दूध का रंग क्या है, थोड़ा सा पीला होता है, ये सब चीज़ें। तो जो भी ये आर्टिकल था जो उसमें चर्चा में थी, एक तो हमने सोमप्पा आई जी के बारे में जान लिया कि वो एक तरीके से क्या कर रही है, इस क्षेत्र में बहुत काम कर रही हैं और उनको 2022 में पद्मश्री मिला है। साथ के साथ वेंचुर काऊ के बारे में भी हमने जान लिया कहाँ पर पाई जाती हैं। मोस्टली जो है ये केरला में अलापुझा जिलों में और कोट्टायम जिलों में पाई जाती हैं, ठीक है। अब चलते हैं हम अपने अगले और बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। इसमें क्या बोला गया है, जो इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन है, आईएलओ है, उन्होंने फोर्स लेबर पे आधारित एक अपनी रिपोर्ट जारी की है। इसमें क्या बोला है कि 27.6 million people engaged in forced labour in 2021। तो 2021 मतलब 2016 से लेकर के 2021 तक के इन्होंने आंकड़े जुटाने के बाद में ये क्या किया है, रिपोर्ट जारी की है। इस रिपोर्ट में क्या बताया गया है, सबसे पहले तो आईएलओ के बारे में बताया गया है कि आईएलओ क्या है, ये जेनेवा में स्थित है इसका मुख्यालय, और इसने फोर्स लेबर के ऊपर अपनी एक रिपोर्ट जारी की है और इसमें बताया है कि इस फोर्स लेबर की वजह से वर्ल्ड वाइड लगभग 36 बिलियन जो लाभ है या 36 बिलियन रुपए कमाए जा रहे हैं ज़बरदस्ती व्यक्तियों से श्रम करवा करके। तो ये पूरी रिपोर्ट इन्होंने जारी की है। इसमें कुछ परसेंटेज बताए हैं कि कौन-कौन से एरिया में सबसे ज़्यादा है। तो इसमें बात की गई है कि सेंट्रल एशिया में और साथ के साथ में यूरोप में, तो यूरोप और सेंट्रल एशिया वाला जो रीजन है यहाँ पर सबसे ज़्यादा फोर्स्ड लेबर की, यानी कि बल के साथ बल ज़बरदस्ती किसी को काम करने के लिए फोर्स करके क्या है वहाँ पर इतना लाभ कमाया जा रहा है। तो याद रखिएगा कि सबसे हाईएस्ट नंबर कहाँ पर है, यूरोप में और सेंट्रल एशिया में, ठीक है। उसके बाद में एशिया और पैसिफिक रीजन का नाम आता है। तो लगभग चौरासी बिलियन डॉलर का व्यापार हो रहा है फोर्स लेबर के थ्रू, बलात् श्रम के थ्रू, कहाँ पर, यूरोप में और साथ के साथ सेंट्रल एशिया में। उसके बाद एशिया और पैसिफिक वाले क्षेत्र का नंबर है। तो ये पूरी आंकड़े आए हुए हैं।
तो हमने ये तो जान लिया कि 27.6 मिलियन लोग इसमें इन्वॉल्व हैं और उन लोगों के ऊपर बलात् श्रम उनके ऊपर कराया जा रहा है, उनको फोर्सफुली काम करने के लिए मजबूर किया जा रहा है। साथ में साथ इसमें यौन उत्पीड़न के भी मामले के बारे में बताया गया है कि जो महिलाएं हैं उनको क्या है, एक देश से दूसरे देश में बेचा जाता है और उनको फोर्सफुली वो काम करने के लिए क्या है, मजबूर किया जाता है और इसकी वजह से मनी जनरेट की जाती है। तो आईएलओ की ये पूरी रिपोर्ट आई है, इसमें आंकड़े दिए गए हैं। सबसे पहले मैंने पहले ही बताया कि 2021 में 27.6 मिलियन लोग क्या है, जबरन मजदूरी में लगे हुए हैं, ज़बरदस्ती बलात् श्रम उनसे करवाया जा रहा है। आंकड़े 2016 से 21 के बीच में इसमें क्या है, लगभग 2.7% की वृद्धि हुई है। तो आप ये सारे आंकड़े नोट डाउन कर लीजिए, आपको काम आएगा। अगर आपसे इस तरीके का क्वेश्चन पूछे कि श्रम की क्या स्थिति है इंडिया में या फिर वर्ल्ड वाइड, तो वहाँ पर आप ये आंकड़ा कोट कर सकते हैं कि लगभग 2.7 मिलियन की वृद्धि हुई है फोर्सफुल लेबर के मामले में। साथ के साथ हमने बताया कि ये कौन जारी करता है, तो आईएलओ, जिसका मुख्यालय कहाँ पर है, जिनेवा में है। आईएलओ क्या है, ये भी यूनाइटेड नेशन की एक एजेंसी है, ठीक है। इसका फुल फॉर्म क्या है, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन। तो आईएलओ की जो मुख्यालय है वो कहाँ पर है, जिनेवा में है, ये ध्यान में रखिएगा। इन्होंने ये पूरी रिपोर्ट लाई है और बताया है कि अर्थव्यवस्था में जबरन मजदूरी करवा करके लगभग 236 बिलियन अमेरिकी डॉलर का व्यापार किया जा रहा है, अवैध मुनाफा कमाया जा रहा है जबरन मजदूरी करवा करके लगभग 236 बिलियन डॉलर का, ठीक है। इसमें पहले ही मैंने बता दिया कि सबसे ज़्यादा कहाँ पर, यूरोप और मध्य एशिया में सबसे ज़्यादा लगभग चौरासी बिलियन डॉलर का व्यापार चल रहा है। उसके बाद एशिया और प्रशांत क्षेत्र में, उसके बाद में कहीं अमेरिका का नंबर आता है, फिर अरब कंट्रीज़ जो हैं उनका स्थान आता है, ठीक है। तो साथ के साथ में ये सारे डाटा आप कहीं आ, क्या करिए, नोट डाउन करते चलिए, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा मामले यूरोप और मध्य एशिया में है। सत्ताईस परसेंट लोग जो हैं इस समस्या से जूझ रहे हैं, बलात् श्रम की समस्या से, और इसमें जो दो तिहाई हैं वो क्या है, यौन शोषण के मामले हैं। तो सोचिए कि अगर 27 मिलियन लोग जो हैं इस बलात् श्रम में शामिल हैं या उनसे मुनाफा कमाया जा रहा है, तो लगभग दो तिहाई जो लोग हैं उनको क्या है, यौन शोषण करके उनका, और यौन शोषण के लिए उनको या फिर यौन व्यापार के लिए क्या है, बल फोर्सफुली काम करवा के तब जाके मुनाफा कमाया जा रहा है। तो ये बहुत बड़ा नंबर है। दो तिहाई मामले ऐसे हैं जिसमें सेक्सुअल असॉल्ट किया जा रहा है बच्चियों का, महिलाओं का, और फिर इस तरीके से मुनाफा कमाया जा रहा है। तो ये एक कंसर्न का इशू है। अब हम देख लेते हैं जो रिपोर्ट आईएलओ ने जारी की है। तो आईएलओ के बारे में हमने पहले ही देख लिया कि ये क्या है, एक तरीके की संयुक्त राष्ट्र की एजेंसी है। इसकी स्थापना कब हुई है, तो 1919 में इसकी स्थापना हुई है और मुख्यालय कहाँ है, जिनेवा में, जो कि स्विट्जरलैंड में है, ठीक है। अब 1919 देख के किसी को वर्ल्ड वॉर याद आ गया होगा, ठीक है, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का। तो आईएलओ की स्थापना हुई है 1919 में, 1919 में, कहाँ पर, जिनेवा स्विट्जरलैंड के में यहाँ उसका मुख्यालय है। अब देख लेते हैं कि आईएलओ की कुछ विशेष रिपोर्ट्स आती हैं, है ना। आपसे UPSC में क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे कि हमने आईएमएफ वगैरह, वर्ल्ड बैंक वगैरह, इनकी रिपोर्ट्स वगैरह देखी थी, ठीक है। जो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम है, डब्ल्यू ई एफ, हम कुछ अभी और ऑर्गेनाइजेशंस देखेंगे, आप इसकी बिल्कुल चिंता मत करिएगा। जिस दिन आर्टिकल कम आएंगे उस दिन हम फिर चार पांच नए जो ऑर्गेनाइजेशंस है उसको देखेंगे। तो आप एक काम करिएगा, जो सैटरडे को आई थिंक मैंने ये ऑर्गेनाइजेशन वाला लिया हुआ था क्लास, उस क्लास को देख करके आप एक पतली सी कॉपी या दो चार पेज का नोट तैयार करिए, जहाँ जहाँ पर मैं ऑर्गेनाइजेशंस बताते जा रही हूँ लिखते जाइए। अब नेक्स्ट सैटरडे या फिर कभी जिस दिन भी कम आर्टिकल आएंगे उस दिन हम फिर से ऑर्गेनाइजेशंस को कुछ चार पांच ऑर्गेनाइजेशंस जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है उसको डिस्कस कर लेंगे। तो फिलहाल हम आईएलओ की रिपोर्ट देख रहे हैं। आईएलओ की कौन-कौन सी रिपोर्ट है, पहला तो एक लेबर फोर्स वाला जो हमने बताया वो, साथ के साथ में विश्व रोजगार और सामाजिक आउटलुक रिपोर्ट है, ये भी जो है आईएलओ जारी करती है। बाल श्रम रिपोर्ट है, इसको भी आईएलओ के द्वारा जारी किया जाता है। मजदूरी रिपोर्ट और सामाजिक सुरक्षा रिपोर्ट, तो ये सब के सब आईएलओ के द्वारा जारी किए जाते हैं। देखिए लेबर जिसके नाम में ही श्रम है तो वो श्रम से संबंधित या व्यापार से संबंधित, सामाजिक सुरक्षा से संबंधित क्या करेगा, रिपोर्ट जारी करेगा। तो वही बात है कि पहली रिपोर्ट है विश्व रोजगार और सामाजिक आउटलुक, दूसरा है बाल श्रम के ऊपर, फिर तीसरी रिपोर्ट है मजदूरी के लिए और चौथी रिपोर्ट है सामाजिक सुरक्षा रिपोर्ट। तो ये हुआ पूरा आपका न्यूज़। अब आईएलओ के बारे में मैंने बताया कि वो 1919 में बनी है और लगभग 187 देश जो हैं अभी इसके सदस्य हैं। तो आपसे स्टेटमेंट में संगठनों के बारे में क्वेश्चन पूछ सकता है, इसलिए हमने यहाँ पर इसको डिस्कस किया है। तो ये था आज का पूरा सेशन। आई होप आपको आज का सेशन अच्छा लगा होगा। अगर आपको हमारी पहल अच्छी लग रही है तो हमारे Classmate Guru चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you.